कल जब प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि केंद्र सरकार मिशन मोड में डेढ़ साल के भीतर 10 लाख नौकरी देगी, तब हमको याद आ गया 2014 का वो वादा जिसको लेकर पूरे भारत में यह माहौल बनाया गया था कि भाई साहब भाजपा को वोट दीजिए और हर साल दो करोड़ नौकरी पाइए। कुछ लोग कहता है कि भाजपा ने कहा था कि दो करोड़ नौकरी नहीं देंगे, दो करोड़ रोजगार देंगे। और नौकरी और रोजगार में हमको अंतर पता है, लेकिन सवाल बच जाता है कि डेढ़ साल के भीतर 10 लाख रोजगार वाला मिशन मोड 2024 के एन पहले काहे आया है हुजूर? शायद इसीलिए आया है ताकि 2024 के चुनाव प्रचार में जब भाजपा के नेता, मंत्री, कार्यकर्ता घर घर घूमे, तब इस बात का आह्वान हो सके कि देखिए भैया, मोदी जी ने जो कहा वो तो करके दिखा दिया, आप लोग अपना बटन भाजपा पर ही दबाइएगा। अब आपको हम कुछ आंकड़ा बताएंगे और बताएंगे कि बिहार के नेताओं ने क्या रिएक्शन दिया है इस पर। तब तक आप अपना दिल थाम कर बैठिए। डेढ़ साल तक अगर आप तैयारी कर रहे हैं किसी परीक्षा की तो खुश हो जाइए, काहे कि मिशन मोड में डेढ़ साल में 10 लाख रोजगार का अवसर, नौकरी का अवसर मोदी सरकार आपको देने जा रही है। अब नमस्ते, मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे हैं। एक आंकड़े के मुताबिक पूरे केंद्र सरकार में 40 लाख नौकरियां होती हैं और इसमें से 21 फीसदी पद खाली है, यानी कि लमसम साढ़े नौ लाख नौकरी ऐसे ही केंद्र सरकार चाहे तो दे सकती है। आप सोचिए कि जब 40 लाख में से 21 प्रतिशत नौकरी का स्पेस बचा हुआ था तो केंद्र सरकार आज से पहले क्या कर रही थी? बहाली जब नहीं हुआ था तो केंद्र सरकार ने इस बात को सुनिश्चित काहे नहीं किया कि नौकरी पहले ही दे दी जाए? और उसके बाद 2 करोड़ रोजगार का बात याद करिए, यानी होते हैं 2014 से 2022 तक 8 साल, और 8 गुना होता है, हमारे मास्टर जी हमको पढ़ाए थे 16, यानी कि 16 करोड़ रोजगार का वादा था। और डेढ़ साल के भीतर अगर देखा जाए तो प्रत्यक्ष तौर पर भाजपा ने पहली बार इस बात का अनाउंसमेंट किया है कि हम डेढ़ साल में मिशन मोड में 10 लाख नौकरी देंगे। अब आप एक और चीज जानिए, एसएससी का नाम आप लोगों ने सुना होगा। एसएससी ने 2016 से 2021 तक 73 भर्ती निकाला और 73 भर्ती का जो एग्जाम हुआ उसमें से मात्र 25 भर्ती का रिजल्ट आया है। आप सोचिए इसका परसेंटेज कितना है। 73 बार एग्जाम लिया गया भर्ती निकालकर और रिजल्ट आया 25 का, और जो बच गया उसका रिजल्ट ही नहीं आया, और अगर रिजल्ट आएगा भी तो उसके बाद केस फौजदारी होता है, आपको पता है। साढ़े नौ लाख पद केंद्र सरकार के पास पेंडिंग था, लेकिन केंद्र सरकार ने इस पर बहाली क्यों नहीं की, ये अपने आप में शोध का विषय है। लेकिन जब से नरेंद्र मोदी जी ने इस बात का अनाउंसमेंट किया है कि डेढ़ साल के भीतर हम 10 लाख सीधा नौकरी देंगे, मिशन मोड पर देंगे, तब से जो भाजपा के नेता हैं वो पागल हो गए हैं खुशी से। वो लोग पोस्ट कर रहे हैं कि नरेंद्र मोदी की सरकार को शुक्रिया कहना चाहिए। लेकिन हमारे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी कुछ कहा है। अभी आप अपने स्क्रीन पर एक फोटो देख रहे हैं, Facebook पोस्ट दरअसल देख रहे हैं आप, उसमें लिखा हुआ है कि भाजपा का प्रतिवर्ष दो करोड़ नियमित नौकरियां देने का लिखित वादा था, लेकिन आठ वर्ष के शासन बाद भी डेढ़ साल में केवल दस लाख नौकरियां देने का जुबानी खर्च हो रहा है। इनकी बातों, वादों, कस्मों, जुमलों, भाषणों और इरादों का तुलनात्मक विश्लेषण होना चाहिए कि नहीं? क्या झूठ की कोई सीमा होती है? भाजपा की डबल इंजन सरकार बताए कि कथित डेढ़ साल में देश भर में दी जाने वाली 10 लाख नौकरियां उनके वादे अनुसार बिहार में दी जाने वाली 19 लाख नौकरियों से अलग है या उसी में है। और उसके बाद दो सवाल तेजस्वी यादव ने और पूछा है, क्या ये नौकरियां नियमित होंगी या ठेके पर होंगी, मतलब संविदा पर। और दूसरा सवाल तेजस्वी यादव पूछते हैं कि क्या इनके लिए भी परीक्षा फॉर्म शुल्क लिया जाएगा। तेजस्वी यादव का यह सवाल बिल्कुल जायज इसलिए हो जाता है क्योंकि बिहार विधानसभा चुनाव में जब आरजेडी ने 10 लाख नौकरियां देने का वादा किया तो उसके बाद एनडीए एक नया शिगुफा लेकर आई और कहा कि हम बिहार में 19 लाख नौकरी देंगे। तो सवाल यह बच जाता है कि केंद्र सरकार जो डेढ़ साल में 10 लाख नौकरी देने जा रही है, क्या बिहार का जो 19 लाख नौकरी था उसी में इंडल्ज है? क्योंकि असलियत यह है कि जो केंद्र सरकार 10 लाख पदों पर बहाली करेगी वो पूरे भारतवर्ष से करेगी। इसका मतलब बिहार के लिए जो वादा किया गया था 19 लाख नौकरी का, वो वादा यहां पर सटीक नहीं बैठता है। उसके बाद सवाल यह है कि क्या केंद्र सरकार जो बहाली करेगी वो संविदा पर होगा? आजकल ठेका का जमाना चल रहा है, आप एमबीए कर लीजिए लेकिन आपको नौकरी मिलेगा ठेका पर, आप सरकारी नौकरी की चाहत रखते हैं लेकिन आपको नौकरी मिलेगा ठेका पर। ठेका पर मतलब होता है टेम्पोररी, आपको कभी भी भगाया जा सकता है, आपका सैलरी कभी भी कम हो सकता है, आपको कोई सुख सुविधा नहीं दिया जाएगा और आप कोर्ट में जाकर क्लेम नहीं कर सकते हैं। और अगला सवाल यह है कि क्या परीक्षा शुल्क मोदी सरकार लेगी? इसके भी वो बहुत बड़ा सवाल है क्योंकि जब भी परीक्षाएं होती हैं तो परीक्षा शुल्क लिया जाता है, समय पर रिजल्ट नहीं आता है, रिजल्ट आता है तो धांधली होती है, कभी क्वेश्चन पेपर आउट हो जाता है, कभी परीक्षा को रद्द कर दिया जाता है। लेकिन जो छात्र अपने गाढ़ी कमाई का, अपने पिता से जो किसान है, पैसा मांगकर परीक्षा फॉर्म भरते हैं, पैसा से वो वो छात्र एकदम परेशान हो जाते हैं। और इस बात को लेकर अब चर्चा बहुत तेज हो गई है कि मोदी सरकार ने 16 करोड़ रोजगार तो दिया नहीं, अपितु नया बखेड़ा खड़ा कर दिया। और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सवाल भी पूछा है। बाकी इस पर कोई अपडेट आएगा तो आपको बताएंगे। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।